हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? आज मैं आपके साथ इस ब्यूटीफुल design की वीडियो शेयर करने वाली हूँ। इस design को आप अपने मनचाहे किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। ये देखिए, ये कितना सुंदर, कितना प्यारा design लग रहा है। इसे आप Ladies के cardigan jacket में, gents के cardigan में, sweater में या फिर बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। ये बहुत सुंदर, बहुत प्यारा design है, तो इसे आपने ज़रूर ट्राई करना है। और इसे बनाने के लिए जो हमें फंदे चाहिए ना, वो सिक्स के मल्टीपल से छः फंदे छः फंदे ऐसे करते हुए जाना है। लास्ट में आपने दो फंदे एक्स्ट्रा डालने हैं दोनों तरफ, एक एक फंदा एस स्टिच का, ठीक है। ये सीधी तरफ से इस तरह से और उल्टी तरफ से हमारा design ऐसे, उल्टी तरफ से इसकी जितनी भी रो डलती हैं वो सारी उल्टी उल्टी ही डलती हैं, सिर्फ सीधी तरफ से ही इसमें हमारा ये design बनकर आएगा। तो इसे बनाने के लिए सिलाई में यहाँ पर फंदे ले लिए हैं ट्वेंटी फंदे, बीस फंदे लिए हैं मैंने यहाँ पर सिलाई में, सिक्स के मल्टीपल से एटीन फंदे और दो फंदे एस स्टिच के। तो इसकी फर्स्ट रो है जो वो सीधी तरफ से आएगी। तो फर्स्ट रो सीधी तरफ से पहले फंदे को उतारेंगे, उतारने के बाद एक फंदा हम सीधा बनाएंगे, ठीक है। एक फंदा सीधा बनाने के बाद अब धागा अपनी तरफ करेंगे, चार फंदे उल्टे, एक दो तीन चार, धागा दूसरी तरफ करेंगे, एक फंदा सीधा। अब इस एस स्टिच को छोड़कर यहाँ से यहाँ तक ये छह फंदों का design है, इन्हीं छह फंदों को हमने बार बार रिपीट करते जाना है। एक फंदा सीधा, चार फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा। दोबारा से इसी design को रिपीट करेंगे, ये एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ करेंगे, अब चार फंदे उल्टे, एक दो तीन चार। अब यहाँ पर आपकी रो किस तरह से आएगी देखिए, ये दो फंदे सीधे, चार फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, चार फंदे उल्टे, ये पूरी रो आपने ऐसे ही बनाते जाना है। ये दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, चार फंदे उल्टे, एक दो तीन चार, फिर से धागा दूसरी तरफ, दो फंदे सीधे बना लेने हैं, फिर से चार फंदे उल्टे। ऐसे ही करते हुए आपने पूरी रो बनाकर कंप्लीट कर लेने हैं। लास्ट में ये दो फंदे बचेंगे, इसमें से एक फंदा सीधा ये design का है और ये एक फंदा एस स्टिच का। इस तरह से करते हुए हमने फर्स्ट रो पूरी बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। अब सेकंड रो है हमारी उल्टी तरफ से, तो सेकंड रो को देखिए, पहले फर्स्ट फंदे को उतार लीजिए, फिर इस तरह से ये पूरी रो उल्टी उल्टी बना लेंगे। उल्टी तरफ से जितने भी इस design में सिलाइयाँ पड़ेंगी ना, वो सारी सिंपल ऐसे ही उल्टी उल्टी पड़ेंगी, उल्टी तरफ से हमारा कोई भी design नहीं आएगा।
अब सीधी तरफ से ये हमारी थर्ड रो है, इस फर्स्ट फंदे को पहले उतारेंगे। फर्स्ट फंदे को उतारने के बाद अब सीधे फंदे को हमने यहाँ पर इस उल्टे फंदे को आगे लेके आना है। तो क्या करना है, पीछे से सिलाई डाल देनी है उल्टे फंदे में। अब इसे निकालेंगे, आगे ले लेंगे यहाँ पर सीधे फंदे को और उल्टे फंदे को पीछे से आगे ले आएंगे और दोनों को सीधा बना देंगे ऐसे, एक और ये दो। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक दो। अब धागा दूसरी तरफ करेंगे। अब इस सीधे फंदे को यहाँ बाहर, इस उल्टे फंदे को अंदर लेके आना है। तो आगे से पहले सीधे फंदे में इस तरह से सिलाई डालेंगे, निकाला। अब इस उल्टे फंदे को पीछे से यहाँ ले आए, इस फंदे को आगे, और दोनों को इन्हें सीधा बना देंगे, एक और ये दो। अब इस एस स्टिच को छोड़िए, ये छह फंदों का डिजाइन, इन्हीं छह फंदों को बार बार हमने रिपीट करना है। इस सीधे फंदे को यहाँ, उल्टे फंदे को अंदर लेके आना है। तो पीछे से पहले उल्टे फंदे में सिलाई डालेंगे, निकाला। अब सीधे फंदे को अंदर ले आए, उल्टे फंदे को बाहर ले आए, ठीक है। अब पहले इसे सीधा बना दिया, फिर इसे ऐसे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ करेंगे। अब आगे से सिलाई डालेंगे सीधे फंदे में, निकाला, उल्टे फंदे को ये ऐसे लेफ्ट नीडल में ले लिया, इसे आगे ले आए घुमाते हुए, ठीक है। अब इन दोनों को सीधा बना देंगे। अब फिर से यही फंदों को टर्न करना है, तो उल्टे फंदे में पीछे से सिलाई डालनी है, निकाला, इसे आगे ले आए इस तरह से, इसे अंदर, और दोनों को सीधा बना देंगे, एक ये दो, इस तरह से। अब धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ करेंगे। अब फिर से इन दो फंदों को हमने ऐसे ही ट्विस्ट करना है। सीधे फंदे में आगे से सिलाई डालेंगे, निकाला, पीछे से देखिए इस फंदे को यहाँ ले आएंगे, इसे यहाँ पर, इन दोनों को सीधा बना देंगे। और लास्ट में ये एस स्टिच का फंदा भी हमारा सीधा। इस तरह से ये दो दो फंदे थे जो हमारे सीधे, ये दोनों फंदे, एक फंदा इधर को ट्विस्ट हुआ, एक फंदा इधर को, ठीक है। ऐसे ही हमने देखिए यहाँ पर किया, ऐसे ही यहाँ पर, और बीच में ये दो दो फंदे हमारे उल्टे आ गए। अब उल्टी तरफ से फिर से हमने पूरी रो ये उल्टी बना लेनी है। इस फर्स्ट फंदे को उतारना है और ये पूरी रो हमने उल्टी उल्टी बना लेनी है।
रो फिफ्थ सीधी तरफ से, पांचवी सिलाई है हमारी सीधी तरफ से। तो इस फर्स्ट फंदे को पहले आपने उतार देना है, फिर धागा अपनी तरफ करना है। ये एक फंदा हम उल्टा बना लेंगे। अब धागा दूसरी तरफ करेंगे। अब ये वाला फंदा यहाँ पर, ये उल्टा फंदा आगे लेके आना है तो पीछे से सिलाई डालनी है उल्टे फंदे में। अब निकालेंगे, सीधे फंदे को ऐसे ले लेंगे लेफ्ट नीडल में, इसे आगे से घुमाते हुए ले लेंगे इसी नीडल पर और दोनों को सीधा बना देंगे। एक, दो, ठीक है। अब इन दो फंदों को भी ऐसे ही करेंगे तो दूसरे फंदे में पहले सिलाई डालेंगे ऐसे आगे से। अब निकाला, पहले फंदे को यहाँ पर लेफ्ट नीडल में ले लिया, दूसरे फंदे को घुमाते हुए आगे ले आए और दोनों को सीधा बना देंगे। एक, दो, इस तरह से। धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा। तो देखिए ये एस स्टिच को छोड़ेंगे, ये एक फंदा उल्टा बनाया, फिर इसे ट्विस्ट किया, फिर इस फंदे को ट्विस्ट किया, फिर से एक फंदा उल्टा। तो ये छह फंदों का design है हमारा। इन्हीं छह फंदों को रिपीट करेंगे तो फिर से एक फंदा उल्टा। ये बीच में हमारे दो दो फंदे उल्टे आते जाएंगे। अब धागा दूसरी तरफ, फिर से ये पहले फंदे को पीछे और दूसरे फंदे को आगे लेके आना है तो पीछे से पहले दूसरे फंदे में सिलाई डाली, निकाला। अब इस पहले फंदे को आगे से ऐसे सिलाई में ले लिया, अब दूसरे फंदे को आगे ले आए और इन दोनों को सीधा बना दिया। अब इस पहले फंदे को अंदर और दूसरे फंदे को बाहर लेके आना है तो इसे आगे से सिलाई डालेंगे इस तरह से, निकाला। अब इस दूसरे फंदे को ले लिया पीछे और आगे से ले आए इस फंदे को आगे और दोनों को सीधा बना देंगे इस तरह से। धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ करेंगे। अब फिर से इस उल्टे फंदे को अंदर, सीधे फंदे को बाहर लेके आना। पहले उल्टे फंदे में पीछे से सिलाई डाली, निकाला। अब सीधे फंदे को यहाँ पर ले आए आगे पीछे और उल्टे फंदे को आगे ले आए और दोनों को सीधा बना दिया इस तरह से। सीधे फंदे हमारे देखिए ऐसे खुल गए हैं, उल्टे फंदे ये चार फंदे हमारे अंदर आ गए हैं, ठीक है। अब फिर से इन्हीं फंदों को ट्विस्ट करेंगे। सीधे फंदे में आगे से सिलाई डाली, निकाला, पहले उल्टे फंदे को पीछे से लेफ्ट नीडल में ले लिया, घुमाते हुए इसे आगे ले आए सीधे फंदे को और दोनों को सीधा बना दिया। धागा अपनी तरफ करेंगे, लास्ट में ये एक फंदा उल्टा और एक फंदा सीधा बना लेंगे। अब सिक्स्थ रो हमारी उल्टी तरफ से जो पूरी हमने उल्टी उल्टी बना लेनी है। सिक्स्थ रो हमारी ऐसे ही उल्टी उल्टी आएगी।
रो सेवन सीधी तरफ से फर्स्ट फंदे को उतारेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक दो, धागा दूसरी तरफ, दो फंदे सीधे, एक दो, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे। अब यही छह फंदों की डिजाइन को पूरी सिलाई में हमने रिपीट करना है। दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे। अब दोबारा से रिपीट करेंगे तो देखिए क्या करेंगे, दो फंदे उल्टे, अब धागा दूसरी तरफ करेंगे, दो फंदे सीधे, अब धागा अपनी तरफ करेंगे। अब ये डिजाइन रो आपकी ऐसे डलेगी, देखिए ये चार फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, चार फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, ऐसे ही ये एक दो तीन, ये चार फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, ये दो फंदे हमारे जो केवल वाले हैं ना, ये सीधे दिखाई दे रहे हैं हमें, इन्हें सीधा बनाएंगे। फिर धागा अपनी तरफ करते हुए आपके चार फंदे उल्टे आएंगे और ये लास्ट में हमारे पास जो फंदे बचेंगे, दो उल्टे और एक सीधा। इस तरह से करते हुए आपने ये पूरी रो बनाकर सेवन्थ रो कंप्लीट कर लेनी है। अब रो एट हमारी उल्टी तरफ से जो पूरी हमने उल्टी बना लेनी है। इस फर्स्ट फंदे को उतारिए और ये पूरी रो हम ऐसे ही उल्टी उल्टी बना लेंगे। रो नाइन सीधी तरफ से फर्स्ट फंदे को उतारेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, चार फंदे उल्टे। ये बिल्कुल हमारी रो नाइन सेवन्थ रो की तरह बनेगी, बिल्कुल सेम टू सेम फंदों पर आपने फंदों को बनाते जाना है। दो सीधे, धागा अपनी तरफ, ये एक दो तीन चार फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, ये लास्ट में दो फंदे उल्टे और एक फंदा सीधा। इस तरह से करते हुए ये पूरी हमने नाइन्थ रो बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। अब टेंथ रो हमारी दसवीं सिलाई उल्टी तरफ से पूरी हमारी उल्टी, फर्स्ट फंदे को उतारिए, ये पूरी रो हम उल्टी उल्टी बना लेंगे। अब जैसे ये डब्बी हमारी ऐसे करके खुली थी ना, ये डब्बी को हमने अब बंद करना है। तो उसके लिए देखिए क्या करेंगे, फर्स्ट फंदे को उतारेंगे, ये ग्यारहवीं सिलाई है हमारी, ठीक है। धागा अपनी तरफ कर लेंगे, एक फंदा हम उल्टा बनाएंगे, अब धागा दूसरी तरफ करेंगे। अब ये वाला सीधा फंदा यहाँ पर, ये उल्टा फंदा हमने अंदर लेना है, तो इस तरह से आगे से सिलाई डाल लेनी है। पहले सीधे फंदे में निकाला, पीछे से उल्टे फंदे को लिया सिलाई में, सीधे को यहाँ ले आए। अब इन दोनों को सीधा ही बना लेना है, एक और ये दो।
इन दो फंदों को ट्विस्ट करने के बाद अभी सीधा फंदा और उल्टा फंदा, इन दो फंदों को भी ट्विस्ट करना है हमने। पीछे से पहले उल्टे फंदे में ऐसे सिलाई डाली, निकाला। अब सीधे फंदे को यहाँ पर ले आए, उल्टे को यहाँ पर और दोनों को सीधा बना दिया, एक और ये दो, इस तरह से। धागा अपनी तरफ करते हुए ये एक, दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ करेंगे। अब सीधा फंदा यहाँ, उल्टा फंदा यहाँ पर आएगा तो आगे से सिलाई डाल लेंगे ऐसे सीधे फंदे में, निकाला, उल्टा फंदा हमने यहाँ से ले आए, सीधे फंदे को आगे कर दिया और इन दोनों को ये एक, ये दो सीधा बना देंगे। अब फिर से सीधा फंदा यहाँ पर, उल्टा फंदा यहाँ लेके आएंगे तो ऐसे सिलाई डाली उल-, उल्टे फंदे में, सीधे फंदे को ले लिया पीछे यहाँ पर और उल्टे फंदे को आगे ले आए पीछे से। अब इन दोनों फंदों को हम सीधा बना देंगे, ये एक, ये दो। अब धागा अपनी तरफ, फिर से ये दो फंदे उल्टे, फिर धागा दूसरी तरफ। हमने फिर से वही हमने ये पूरी सिलाई में ऐसे ही आपने डिज़ाइन को डालते जाना है। देखिए इन दो फंदों को खोल लिया है हमने, उल्टे हमारे पास चार चार फंदे थे, अब दो दो रह गए क्योंकि एक फंदा यहाँ पर और एक फंदा यहाँ पर, इधर से भी एक फंदा यहाँ पर अंदर आ गया है और एक फंदा हमारा अब यहाँ पर अंदर आ जाएगा, तो बीच में ये दो दो फंदे रह गए हैं ना। अब यहाँ से आगे से सिलाई डाल ली हमने सीधे फंदे में, निकाला, अब पीछे से इस फंदे को यहाँ पर ले आए, आगे ले आए इसे, और दोनों फंदों को हमने सीधा बना लेना है, एक और ये दो, इस तरह से। अभी सीधे फंदे को यहाँ, उल्टे फंदे को अंदर लेके आएंगे तो पीछे से सिलाई डालेंगे ऐसे। अब इसे यहाँ ले आए, इसे यहाँ, और दोनों को हमने सीधा बना लेना है, एक और ये दो। अब धागा अपनी तरफ, लास्ट में ये एक फंदा उल्टा और एक फंदा सीधा। अब उल्टी तरफ से ये हमारे डिज़ाइन की बारहवीं रो है, जिसे हमने पूरा ऐसे ही सिंपल उल्टा उल्टा बना लेना है। रो थर्टीन सीधी तरफ से पहले फर्स्ट फंदे को उतारेंगे। फर्स्ट फंदे को उतारने के बाद अब फिर से हमने फंदों को ट्विस्ट करना है। इस फंदे को यहाँ उल्टे फंदे को अंदर लेके आना है, तो आगे से पहले इस फंदे में इस तरह से सिलाई डालेंगे, निकाला, अब पीछे से इस फंदे को यहाँ और इसे यहाँ ले आए। पहले इस फंदे को हमने सीधा बनाया, धागा दूसरे फंदे को भी सीधा। ये दोनों फंदे हमने ट्विस्ट किए हैं। दोनों फंदों को सीधा बनाने के बाद फिर धागा अपनी तरफ कर लेंगे। अब दो फंदे ये उल्टे, फिर धागा दूसरी तरफ करेंगे। अब फिर से इन फंदों को ट्विस्ट करेंगे, उल्टे फंदे को अंदर ले आएंगे, सीधे फंदे को बाहर करेंगे। तो पीछे से पहले आपने सिलाई डाल लेनी है इस फंदे में, उल्टे फंदे में। अब सीधे फंदे को आगे से हमने ऐसे ले लिया, उल्टे फंदे को अंदर ले आए और दोनों को हमने सीधा ही बना लेना है। ये एक, ये दो, इस तरह से, ठीक है। अब फिर से सीधे फंदे को यहाँ ले लिया, निकाला, उल्टे फंदे को ले आए यहाँ, दोनों को सीधा बना लिया इस तरह से, एक दो। देखिए ये डब्बी जैसे हमने यहाँ पर इस तरह से खोली थी ना, ये डब्बी यहाँ पर हमने बंद कर ली अपनी। Design same to same वैसे ही हमारा चलता जाएगा, design बिल्कुल मुश्किल नहीं है। अब धागा अपनी तरफ, दो फंदे ये उल्टे, धागा दूसरी तरफ करेंगे। अब फिर से सीधे फंदे को यहाँ, उल्टे फंदे को अंदर लेके आएंगे, पीछे से सिलाई डालेंगे इस फंदे में, निकाला, अब इसे यहाँ पर और उल्टे फंदे को आगे ले आए, दोनों को सीधा बना दिया। अब सीधे फंदे को आगे से ऐसी सिलाई डालनी है, उल्टे फंदे को पीछे से लेफ्ट हैंड में लेना है, सीधे को आगे ले आना है और दोनों को सीधा ही बना लेना है, एक दो। अब धागा अपनी तरफ करते हुए दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, पीछे से सेकंड फंदे में ऐसे सिलाई डालेंगे इस उल्टे फंदे में, ठीक है। अब आगे से ये सीधे फंदे को अंदर, उल्टे को बाहर ले, दोनों को सीधा बना दिया, एक दो, ये लास्ट का फंदा भी सीधा। ऐसे करते हुए ये पूरी थर्टीन रो हमने बनाकर कंप्लीट कर ली है। अब फोर्टीन रो बनानी है हमने, चौदहवीं सिलाई उल्टी तरफ से, जो पूरी हमारी उल्टी उल्टी ही आएगी इस तरह से। अब रो फिफ्टीन सीधी तरफ से देखिए, फर्स्ट फंदे को उतार देंगे। उतारने के बाद ये एक फंदा हम सीधा बनाएंगे, धागा अपनी तरफ करते हुए चार फंदे उल्टे, एक दो तीन चार। अब धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा। अब ये देखिए यहाँ पर हम हमने जो एस स्टिच को छोड़ी है, ये छह फंदों का design है, जैसे हमने फर्स्ट रो में डाला था वही रो हम यहाँ पर डाल रहे हैं। देखिए फिर से ये एक फंदा सीधा, ये बीच में आ गए आपके दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, ये चार फंदे उल्टे, एक दो तीन चार, धागा दूसरी तरफ, फिर से ये दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, चार फंदे उल्टे, एक दो तीन, चार। अब धागा दूसरी तरफ, लास्ट में ये एक फंदा सीधा, ये एस स्टिच का फंदा भी सीधा। ऐसे करते हुए हमने 15 रो पूरी पंद्रहवीं सिलाई बनाकर कंप्लीट कर ली है। अब रो 16, सोलहवीं सिलाई हमारी उल्टी तरफ से पूरी उल्टी आएगी, जिसके बाद इसे फर्स्ट रो से आपने दोबारा से design को रिपीट कर देना है। फर्स्ट रो से यहाँ से। अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन हो तो मेरी वीडियो दोबारा चलाकर देख लीजिए। design वैसे बहुत आसान है। यहाँ पर दो फंदे आएंगे ना, वहीं पर उन दो फंदों को हमने ऐसे खोल लेना है। पहले यहाँ पर खोला तो यहाँ पर देखिए दो फंदे हो गए हमारे, फिर यहाँ से खोला तो फिर से यहाँ पर दो फंदे हो गए हमारे। Design same to same वही है, वैसे ही सेम आपने उसे बनाते जाना है। एक बार समझ गए ना, फिर तो बहुत आसान लगेगा। आगे आगे आप इसे रिपीट करते जाएंगे ना, इस तरह से ये design आपका बनकर आएगा। बहुत सुंदर, बहुत प्यारा design है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ठीक है। तो अगर आज की वीडियो पसंद आई हो तो Channel को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं फिर मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, have a nice day.